हेलो गाइस, नमस्ते एंड welcome back. मैं आज आपके लिए एक पुराने झाड़ू का reuse लेके आई हूँ कि आप किस तरीके से झाड़ू को reuse कर सकते हो। तो आपका जब भी झाड़ू पुराना हो जाए, छोटा हो जाए, तो आप उसको फेंकने की बजाय आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने पहले झाड़ू को खोल लिया था और खोलने के बाद आप देख सकते हो कि इसमें इस तरह की स्टिक्स निकली है। तो मैं इसको पहले अलग अलग करके बताती हूँ। देखिए यहाँ पर ये फूल है ऊपर के, उसके बाद कुछ नीचे ऐसी स्टिक्स निकली है और कभी कभार ये झाड़ू में ऐसी वाली स्टिक्स नहीं भी निकलती है। उसके बाद ये देखिए ब्राउन वाली स्टिक्स ये भी निकली है। तो चलिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर जो ये वाली स्टिक्स थी इसका आज हम पहले यूज़ करेंगे। तो इसको आप ना कैसे भी आप अपने रैंडमली इनको इस तरीके से अरेंज कर लीजिए। बस एक हमें यहाँ पर एक फ्रेम तैयार करना है। तो छोटी बड़ी लकड़ी जो भी है उसके अकॉर्डिंग हमें जिस तरीके से मतलब मैं बना रही हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आप सेम पैटर्न बनाइए, आप अपने अकॉर्डिंग भी पैटर्न को बना सकते हो। तो चलिए सबसे पहले हम इस पैटर्न को पूरा कर लेते हैं। तो यहाँ पर पैटर्न को हम कर लेंगे पूरा और साथ साथ में जो भी अगर आपकी छोटी से छोटी लकड़ी भी अगर आपकी बचती है तो उसको फेंकना नहीं है और हम क्या करेंगे उनका भी हम काफ़ी अच्छे से यूज़ कर लेंगे। तो जितनी भी छोटी बचती है तो बस आप उनको फेंकने के बजाय उसको रख लीजिए। लास्ट में मैं आपको उसका भी यूज़ बताऊंगी किस तरीके से आप छोटी छोटी लकड़ियों का भी यूज़ कर सकते हो। तो जितनी भी लकड़ियों को मैंने एक दूसरे के ऊपर रख के फेविकॉल की हेल्प से स्टिक कर लिया है। अब स्टिक करने के बाद मैं इसके ऊपर ब्लैक कलर कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग आपको जो कलर करना चाहो आप वो कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं ब्लैक और गोल्डन कॉम्बिनेशन रखूँगी, तो कलर यहाँ पर ब्लैक कर रही हूँ। साथ साथ में मेरे बेटे ने कहा मम्मी मैं भी कलर करूँगा, तो वो भी कभी कभार ऐसे कलर करने बैठ जाता है। तो एक साइड से वो कलर कर रहा था और दूसरी साइड से मैं भी। तो इस तरीके से अगर बच्चे भी साथ साथ में एक्टिविटी करते रहते हैं तो उनका भी मन लगा रहता है और साथ साथ में उनका माइंड भी शार्प होता है। तो यहाँ पे देखिए कलर को यहाँ पर सूखने के बाद मैंने यहाँ पर ये बटरफ्लाई मंगाई थी। तो मैं आपको इस बटरफ्लाई का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अगर आप बटरफ्लाई की जगह आप पूरे यहाँ पर इसके अंदर मिरर का यूज़ कर सकते हो। कोई भी आपके पास अगर फ्लावर है एक जैसे तो आप फ्लावर का यूज़ कर सकते हो। आपको मतलब जो पैटर्न अच्छा लगे बनने के बाद आप पहले मेरा देख लेना, उसके बाद आप अपने अकॉर्डिंग भी इसके अंदर बटरफ्लाई की जगह आप कुछ और यूज़ कर सकते हो। जहाँ जहाँ स्पेस ये बच गए थे ना वहाँ पर मैंने मिरर लगा दिए थे क्योंकि मुझे खाली बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। और पीछे की साइड से आप देख सकते हैं मैंने डबल साइडेड टेप लगाई है थोड़ी थोड़ी जगह पर, ताकि इसको मैं वॉल पर स्टिक कर सकूँ। देखिए हमारा यहाँ पर एक wall decor बन के कंप्लीट हो गया है। यहाँ पर बटरफ्लाई का जो लुक है वो काफ़ी अच्छा आ रहा था और वॉल पे इतना अच्छा लग रहा था ना कि आप यकीन नहीं करोगे कि बिल्कुल हमने इस झाड़ू की स्टिक से इतना अच्छा हमने wall decor तैयार कर लिया है।
चलते हैं अपने नेक्स्ट आइडियाज़ की तरफ। अब हमने फिर से वही स्टिक ली है और उस स्टिक को हमें क्या करना है, एक साइज़ के अकॉर्डिंग कट करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर दो जो हमारी टेप रोल होती है, ख़त्म होने के बाद मैंने टेप रोल ली है। अगर आपके पास टेप रोल नहीं है कोई खाली, तो आप कोई बैंगल वगैरह इस तरीके की बैंगल ले लीजिए जो आपकी बिल्कुल प्लेन हो। तो यहाँ पर पहले मैं जितना छोटा बड़ा आपको बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप स्टिक को कट कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर एक स्टिक को कट करके अब उसी के बराबर सारी स्टिक्स को मैंने कट कर लिया है। अब जो नीचे बच गए थे टुकड़े, इनको भी फेंकेंगे नहीं, इनका भी हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर अब अपने स्टिक को कर लिया है और यहाँ पर फिर हमें टेप रोल को लेना है और टेप रोल को लेने के बाद अब आप फेविकॉल का यूज़ कर सकते हो। ये टेप रोल भी पेपर का बना हुआ होता है और जो ये स्टिक है वो भी लकड़ी की बनी होती है। तो आप फेविकॉल का अगर यूज़ करते हो तो बहुत ही अच्छे से आपका स्टिक हो जाएगा, आपको कोई भी और कोई ग्लू को लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब ये थोड़ा ये रिंग शेप में है तो ये हिल रही थी बार बार, तो मैंने यहाँ पर इसको बेस बनाने के लिए कलर की बॉटल रख दी है। अब यहाँ पर वन बाई वन हम इस तरीके से क्या करेंगे, सारे स्टिक्स को अच्छे से अरेंज कर देंगे। तो यहाँ पर अगर आपके पास या ब्रूम स्टिक की बजाय अगर आपके पास कोई आइसक्रीम स्टिक है या फिर आपके पास जैसे वो ईयरबड्स होते हैं वो है, आप उनका भी यूज़ कर सकते हो। तो बस मेरा काम होता है आपको आइडियाज़ देना, उसके अलावा आपके घर में जो सामान अवेलेबल होता है आप उन सामान को यूज़ कर सकते हो, क्योंकि सबके पास एक जैसा सामान नहीं होता है। तो आप यहाँ पर सामान को यहाँ पे क्या कर सकते हो, जिस तरीके से आपके घर में अवेलेबल हो बस उसी सामान को आप यूज़ कर लीजिए। और यहाँ पर अगर आपको डायरेक्ट किसी टेबल वगैरह पे ये रखने के लिए यूज़ में लेना है तो आपको ये वाला जो मैं अभी स्टिक ऊपर की तरफ लगा रही हूँ तो आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको हैंग करना है तो हैंग करने के लिए आपको यहाँ पर ये स्टिक लगाना पड़ेगा। तो स्टिक के यहाँ पर अच्छे से हमने ऊपर हैंग करने के लिए स्टिक भी लगा दी है। अब हमारा वैसे तो रेडी हो गया है, लेकिन इसको थोड़ा और अच्छा डेकोरेट करने के लिए मैं इसके ऊपर कलर कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग जो कलर करना चाहो वो आप कर सकते हो। तो यहाँ पर जब भी मैं प्रोडक्ट कुछ भी यूज़ करती हूँ और अगर आपको भी परचेज़ करना हो तो उन सब का प्रोडक्ट मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देती हूँ, ताकि आप भी जाके उस प्रोडक्ट को देख सकते हो कि वो कौन सा प्रोडक्ट है, क्या उसकी प्राइस है और वो कहाँ मैंने कितने में लिया, तो आप भी उसको अच्छे से चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पर मेरा ये कलर हो गया था। उसके बाद पहले मैंने सिंपल ही रख रही थी, लेकिन फिर मुझे ऐसे लगा इसको थोड़ा और डेकोरेट कर लूँ तो शायद ये काफ़ी अच्छा लगेगा। तो चलिए इसको डेकोरेट करते हैं, देखते हैं डेकोरेट होने के बाद ये कैसा लगता है। तो इस पर कुछ मिरर्स लगा रही हूँ मैं यहाँ पर, क्योंकि ब्लैक पे ये मिरर्स काफ़ी अच्छे लगते हैं। ब्लैक पे इनका जो लुक है ना वो काफ़ी अच्छा लगने लग जाता है मिरर से। और ख़ासकर हम जब इसको जब हैंग करके रखेंगे ना तो लाइटिंग वगैरह से, तो ये काफ़ी इसके जो मिरर है काफ़ी शाइन करेंगे। तो मैंने यहाँ पर वन बाई वन ऊपर की तरफ अच्छे से लगा लेंगे, वैसे ही नीचे की तरफ भी लगा लेंगे। और सेंटर में कुछ मुझे थोड़ा सा खाली लग रहा था तो छोटे छोटे मैंने मिरर्स यहाँ पर सेंटर में भी लगा लिए। तो देखिए हमारा यहाँ पर मिरर लग के बिल्कुल रेडी हो गया है।
अब हैंग करने के लिए मैं यहाँ पर डोरी ले रही हूँ। इसको मैंने यहाँ पर नॉट लगा के इस नॉट को नीचे की तरफ कर दिया है ताकि नॉट हमारे ऊपर की तरफ बिल्कुल भी दिखाई ना दे। तो देखिए हमारा यहाँ पर एक छोटा सा लैंप बन के बिल्कुल रेडी है। अब लैंप तो हमारा इस तरीके से बन चुका है। अब हमें चाहिए इसमें लाइटिंग। तो यहाँ पे अगर आपके जहाँ आप हैंग करते हो वहाँ आपकी लाइटिंग का सिस्टम नहीं है तो आप देखिए इस तरह की एक लाइट आती है बैटरी वाली, आप इस लाइट को परचेज करके इसके अंदर हैंग कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर देखिए इसको इस तरीके से यहाँ आप चाहो तो हैंग कर दीजिए या फिर डबल साइडेड टेप से इस तरीके से आप देखिए इसको स्टिक भी कर सकते हो। तो यहाँ पर अच्छे से आप इसको स्टिक कर लीजिए और यहाँ पर हमारा लैम्प बनके बिल्कुल रेडी है। चलिए देखते हैं इसका फाइनल लुक। तो देखिए कितना अच्छा हमारा यहाँ पर लैम्प बनके बिल्कुल रेडी हो गया है। मिरर भी काफ़ी अच्छे से इसके अंदर शाइन कर रहे हैं। मुझे तो ये देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो मैंने अपने यहाँ पर साइड में कर्टेन में इसको हैंग कर दिया था। पहले सोचा था ये एक ही बनाऊंगी, अब सोच रही हूँ कि इसके 2 या 3 इसकी बना के पूरा एक लैंप बना के रेडी करूँ। और यहाँ पे देखिए अगर आप कहीं टेबल वगैरह पे रखना चाहते हो तब भी आप इस तरीके से इसको रख के भी लैंप की तरह यूज़ कर सकते हो। चलते हैं अपने नेक्स्ट आइडियाज़ की तरफ। अब देखिए जो हमने यहाँ पर क्या किया है, जो टिश्यू रोल होता है उसका एक मैंने यहाँ पर 2 पीस कर लिए हैं, यानी छोटा पीस लिया है क्योंकि हमारे पास छोटी छोटी लकड़ियाँ बच गई थी तो अब इनका यूज़ करना है। और नीचे की तरफ हम यहाँ पर एक सर्किल को लगा देंगे ताकि नीचे का इसका बेस है वो बंद हो जाए। उसको लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, मास्किंग टेप से इसको सिक्योर कर देंगे ताकि हमारा नीचे का बेस है थोड़ा मजबूत बन जाए। अब मैंने यहाँ पर टिश्यू रोल का यूज़ किया है। आप यहाँ पर कोई भी बॉटल वगैरह ले सकते हो, कोई भी अगर स्क्वायर बॉक्स है तो आप स्क्वायर भी ले सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आप राउंड शेप में ही बनाएं। तो मेरे पास एक स्क्वायर शेप का पहले से ही इस टाइप का बना रखा था, इसलिए मैंने यहाँ पर राउंड शेप कर लिया है ताकि थोड़ा सा इसका लुक चेंज हो जाए। तो यहाँ पर अब मैं ये जो हमने राउंड शेप वाला लिया है इसको हम फेविकॉल लगाएंगे और लगाने के बाद अब जितना आपको छोटा बड़ा रखना है आप उसके अकॉर्डिंग रख सकते हो। और उसके बाद 1 बाय 1 में यहाँ पर देखिए स्टिक को मैंने बराबर जो भी छोटी बड़ी थी ना उसको अच्छे से मैंने एक साइज़ की करके इसके ऊपर मैंने यहाँ पर लगा दिया है। तो आपको जब जो भी आप home decor आइटम बनाते हैं, पहले आप अगर झाड़ू की स्टिक का यूज़ करते हो तो सबसे पहले आप बड़े आइटम बनाइए ताकि जो भी नीचे का पीछे में जो भी टुकड़े बच जाते हैं ना उनसे आप इसको ऐसे आइटम बना सकते हो छोटे छोटे। तो यहाँ पर मैं लास्ट में जो सारा मेरा स्टिक का काम हो गया था ओवरऑल, बस ये पीछे का जैसे कहते हैं ना कचरा बच जाता है, तो बस उसी कचरे को मैंने यूज़ में किया है। तो उन कचरे को फेंकने की बजाय मैंने यहाँ पे देखिए इस तरीके से यहाँ पर इसके ऊपर लगा दिया है। तो यहाँ पर एक छोटा सा पॉट बन के रेडी हो जाएगा। अब आप पॉट में यूज़ कर सकते हो या फिर आप स्टेशनरी आइटम रखने के लिए एज ए पेन स्टैंड की तरह भी यूज़ कर सकते हो। और थोड़ा बड़ा बनाना चाहते हो तो बड़ा बना के आप यहाँ पर अपने किचन में कटलरी आइटम रखने के लिए भी यूज़ में ले सकते हो।
तो इसको थोड़ा सा और मैं डेकोरेट कर रही हूँ ताकि यहाँ पर ये इसमें जो स्टिक थोड़ी बहुत ही ऊपर नीचे हो रही थी ना, तो वो भी बराबर दिखने लग जाए। तो ऊपर नीचे देखिए मैंने इस तरीके से ये रोप लगा दी है और थोड़ा सा इसको मैं और डेकोरेट करने के लिए, मुझे क्या सिंपल सिंपल बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, तो सोचती हूँ कुछ ना कुछ इसमें और ऐड करती रहूँ। मैं यहाँ पर ऐड करने के बाद भी मुझे इस तरीके से लगता है, पता नहीं क्यों फिर भी खाली खाली यूँ लगने लग जाता है। तो मैं कुछ ना कुछ इसमें लगाती रहती हूँ ताकि ये थोड़ा देखने में काफ़ी अच्छा लगे। तो देखिए हमारा छोटा सा एक पॉट सा बन के रेडी है। अब मैंने आपको इतने आइडिया 2-3 बता दी हैं, आप अपने अकॉर्डिंग इसको यूज़ कर सकते हो। तो मुझे तो ये पॉट में काफ़ी अच्छा लगा था, तो मैं इसको पॉट की तरह ही यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि छोटा सा है तो कटलरी आइटम तो इसमें मैं रख नहीं सकती, इसलिए इसको पॉट की तरह ही यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद देखिए जो वाइट वाली स्टिक थी ना, अब इस वाइट वाली स्टिक का हम यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर इस तरीके की स्टिक्स है। उसके बाद आपको इस तरीके से अरेंज करना है, जैसे कोई सीढ़ी होती है बस वैसे ही अरेंज करना है। और अरेंज करने के बाद अब आपको यहाँ पर देखिए आप फेविकॉल भी लगा सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पर ग्लू गन का भी यूज़ करके आपको दिखाया है कि आप फेविकॉल की जगह अगर आपके पास ग्लू गन है तो आप ग्लू गन भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन मेरे हिसाब से तो यहाँ पर अगर आप स्टिक को यूज़ करते कहीं भी काम करते हो इस तरीके का पेपर वर्क या स्टिक का, तो आप फेविकॉल ही यूज़ कीजिए, क्योंकि फेविकॉल सबसे बेस्ट है। उसके बाद देखिए यहाँ पर अगर आप इसको हैंग करना चाहते हो तो आप यहाँ पर इस तरीके से डोरी लगा लीजिए एक, और अगर आप हैंग नहीं करना चाहते तो इस डोरी को आप स्किप कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको इसमें 3 आइडियाज़ बताती हूँ कि किस तरीके से आप इसको अलग अलग तरीके से यूज़ में ले सकते हो। तो देखिए हमारा यहाँ पर एक छोटा सा ऑर्गेनाइज़र या फिर आप home decor बन के रेडी हो गया है। तो देखिए सबसे पहले आप क्या कर सकते हो, अपने ड्रेसिंग एरिया में आप इस तरीके से अपने इयरिंग को हैंग करके रख सकते हो। तो अगर आप यहाँ पर अपने इयरिंग को बार बार चेंज करते हो तो आपको यहाँ पे देखिए इस तरीके से हैंग करने में काफ़ी अच्छा लगेगा। और अगर आपके पास क्लचर वगैरह इस तरीके से भी अगर आप है तो आप यहाँ पर ये भी लगा के रख सकते हो, वरना अगर आपको यहाँ पर home decor की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हो। देखिए छोटे छोटे मिरर्स लगाते हुए और साथ में कुछ मैंने फ्लावर्स के यहाँ पर ये प्लांट लगाते हुए इसको डेकोर कर दिया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट आइडियाज़ की तरफ। अब ऊपर की तरफ देखिए ये जो झाड़ू फूल होते हैं इसके, तो वो यहाँ पर मैंने इसको निकाल लिया था और निकालने के बाद इनको मैं कलर कर रही हूँ, क्योंकि बिल्कुल प्लेन तो ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे क्या किया, इसको कलर कर रही हूँ। तो यहाँ पर एक कलर नहीं करूँगी मैं, यहाँ पर इसमें अलग अलग कलर के ये यूज़ करूँगी ताकि मैं मल्टी कलर का बना सकूँ। आप चाहो तो यहाँ पर प्लेन एक कलर का भी रख सकते हो, तो वो आपकी इच्छा है आप इसको किस तरीके से बनाना चाहते हो। तो यहाँ पे देखिए सभी को मैंने इस तरीके से कलर कर लिया है। अब कलर करने के बाद मैं क्या करूँगी, यहाँ पर ये जो झाड़ू है वो कलर की वजह से आपस में चिपक गए थे, तो इसको थोड़ा थोड़ा हम अच्छे से खोल लेंगे ताकि ये बिल्कुल खुले खुले बन जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पर कुछ मोती लिए हैं, इन मोती को मैं यहाँ पर देखिए इनके अंदर डाल दूंगी और डालने के बाद जहाँ पर भी आप इस मोती को सेट करना है ना, वहाँ पर आप थोड़ा सा फेविकॉल लगा दीजिए ताकि ये मोती इधर उधर ना हो, या हम जब भी इसकी क्लीनिंग वगैरह कर इधर उधर रखें ना तो यहाँ पर ये मोती बाहर ना निकले। तो आप एक फूल के अंदर, जैसे मैं झाड़ू का जो मैंने एक पीस लिया है, इस झाड़ू के अंदर आप 10 से 15 मोती डाल दीजिए। ज़रूरी नहीं है कि आप सारे पॉइंट के अंदर ये डालें, आप 10-12 या 8-10 जितने आप उन्हें डाल के इसको आप यूज़ कर सकते हो। देखिए इस तरीके से हमारा डेकोर आइटम बनके बिल्कुल रेडी हो गया है। अगर आपको मेरे आज के आइडियाज़ अच्छे लगे हों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।